हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे Scope Throttling की, हम लोग बात करेंगे Custom Throttling की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले वाली वीडियो में मैंने आपको बताया था एनोमियस रेट थ्रॉटलिंग क्या होती है, यूज़र रेट थ्रॉटलिंग क्या होती है, जिसमें हम लोग लिमिट करते हैं अपने यूज़र को कि वो इससे ज़्यादा रिक्वेस्ट ना भेज सके, किसी पर्टिकुलर नंबर से ज़्यादा रिक्वेस्ट ना भेज सके। अब हम बात करेंगे स्कोप रेट थ्रॉटलिंग की और कस्टम रेट थ्रॉटलिंग की। यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, कस्टमाइज थ्रॉटलिंग को क्रिएट करेंगे, मतलब हम अपने हिसाब से यूज़र को परमिशन देंगे आप इस स्पेसिफिक यूआरएल में पाँच बार जा सकते हैं या इस स्पेसिफिक यूआरएल में तीन बार जा सकते हैं, ठीक है, इस तरीके से। तो Custom Throttling के लिए हम लोग पहले क्या करेंगे, सबसे पहले विजुअल स्टूडियो कोड में आ जाता हूँ मैं और यहाँ पर अपनी एपीआई में आ जाऊँगा और एपीआई के अंदर जहाँ हमने परमिशन वाली फाइल बनाई थी वहीं पर मैं क्या करूँगा, एक और फाइल बनाऊँगा जो कि थ्रॉटलिंग के लिए होगी, ठीक है, ठीक है। और यहाँ पर सबसे पहले क्या करेंगे, फ्रॉम रेस्ट अंडरस्कोर फ्रेमवर्क से उसके थ्रॉटलिंग से इंपोर्ट कर लेंगे थ्रॉटलिंग, इंपोर्ट कर लेंगे यूज़र रेट थ्रॉटल को, ठीक है। और यहाँ पर यूज़र रेट थ्रॉटल और नमेस रेट थ्रॉटल को भी आप इंपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं यूज़र रेट थ्रॉटल को इंपोर्ट कर रहा हूँ, क्लास लेता हूँ, यहाँ पर क्लास का नाम देता हूँ रिव्यू डिटेल, ठीक है, थ्रॉटल, और ये यूज़र रेट थ्रॉटल ले लेगा। और यहाँ पर मुझे स्कोप बताना पड़ेगा, ठीक है, स्कोप क्या है, इसको आप कुछ भी नेम दे सकते हैं, ठीक है। फिर देखिए इसी नेम से हिसाब से आपको क्या करना पड़ेगा, लिमिट करना पड़ेगा यूज़र को, थ्रॉटलिंग फॉर रिव्यू डिटेल, और यहाँ पर अंडरस्कोर लगा लीजिएगा सब में। थोड़ा सा मैं बड़ा नेम जानबूझ के रख रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर आपको समझ में आए, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने स्कोप का नेम रखा है थ्रॉटलिंग फॉर रिव्यू डिटेल। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, सेटिंग डॉट पी में जाके इस पर लिमिट लगा दूंगा कि कितने रिक्वेस्ट पर डे या कितने रिक्वेस्ट पर सेकंड वो भेज सकता है, ठीक है। रिव्यू डिटेल के बना दिया। अब मैं यहाँ पर रिव्यू के लिए बनाता हूँ, रिव्यू लिस्ट के लिए रिव्यू लिस्ट थ्रॉटल, और यहाँ पर भी हम लोग यूज़र रेट थ्रॉटल, और इसको भी मैं नेम दे दूंगा एक। ये स्कोप क्या है आपका, एक वेरिएबल है जिसमें जो फिक्स नेम का है, ठीक है। आपको यहाँ पर स्कोप ही देना पड़ेगा, उसका नेम नेम आप कुछ भी दे सकते हैं, ठीक है। जैसे मैं देता हूँ थ्रॉटलिंग फॉर रिव्यू लिस्ट, ठीक है, इसको कर लेंगे सेव। अब देखिए मैं क्या करूँगा, सबसे पहले आ जाऊँगा यहाँ पर अपने व्यूज़ में, ठीक है। अब व्यूज़ में मुझे कहाँ पर लगाना है, लिस्ट में लगाना है और डिटेल में लगाना है, तो इसको पहले इंपोर्ट करना पड़ेगा from dot A P I underscore file, ठीक है। और यहाँ पर से हम लोग किसका यूज़ करेंगे, थ्रॉटलिंग का यूज़ करेंगे। थ्रॉटलिंग में से इंपोर्ट क्या करना है मुझे, रिव्यू डिटेल थ्रॉटलिंग और दूसरा था रिव्यू लिस्ट थ्रॉटलिंग, ठीक है। इन दोनों को इंपोर्ट कर लेंगे, हम इन दोनों को यूज़ करेंगे। उससे पहले मैं क्या करूँगा, सेटिंग डॉट पी वाई में जाऊँगा। अब यहाँ पर मैंने जो एनोमियस यूज़र और सिंपल यूज़र के लिए यहाँ पर रेट दिए थे, अब मैं क्या करूँगा, जो हमने यहाँ पर थ्रॉटलिंग में नेम दिया है थ्रॉटलिंग फॉर रिव्यू डिटेल, इनको यहाँ पर क्या दूंगा, लिमिट दूंगा इनकी, ठीक है। तो यहाँ पर ये सिंगल कोटेशन पाएंगे सबसे पहली बात।
कोलन लगाएंगे और फिर यहाँ पर आप रेट दे देंगे, जैसे फाइव मिनट, फाइव पर मिनट इस तरीके से, और ये भी आपका सिंगल कोटेशन में होगा क्लोज इस तरीके से। और सेकंड हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर, दूसरा throttling link for review list, ठीक है, ऐसा करते हैं कॉपी कर लेते हैं, नहीं वरना फिर एरर हो जाएगा अगर कोई स्पेलिंग मिस्टेक हुई तो हो गई तो। रिव्यू लिस्ट को कॉपी कर लिया मैंने, यहाँ पर सेटिंग डॉट पी वाई में आ गया, यहाँ पर इसको मैंने कर दिया पेस्ट सिंगल कोटेशन, और यहाँ पर मैं दे रहा हूँ वन पर डे। सेव करूँगा इसको। और थ्रॉटलिंग फॉर रिव्यू डिटेल, इसको मुझे इंपोर्ट करना पड़ेगा कहाँ पर, अपने व्यूज़ में, व्यूज़ में आ जाऊँगा और यहाँ पर अप्लाई करूँगा डिटेल में। जैसे हम लोग थ्रॉटलिंग क्लास में यूज़र रेट थ्रॉटलिंग और नमिस रेट थ्रॉटलिंग यूज़ कर रहे थे, यहाँ पर अब मैं क्या करूँगा, यूज़र रेट थ्रॉटलिंग की जगह करूँगा रिव्यू, रिव्यू लिस्ट थ्रॉटल, और यहाँ पर रिव्यू डिटेल में यूज़र रेट थ्रॉटलिंग की जगह किसका करूँगा, यहाँ पर review detail, review detail throttle, ठीक है। इसको मैंने सेव करा। ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि रिव्यू डिटेल में कितना है, रिव्यू डिटेल में है पूरा पाँच बार और रिव्यू लिस्ट में कितना है एक बार, ठीक है। यहाँ फाइव में आ जाऊँगा, यहाँ पर पहले रिव्यू लिस्ट के लिए ये है हमारा लिंक, ठीक है, और रिव्यू डिटेल के लिए आपका ये है। तो इसमें मैंने कितनी बार दे रखा था, सेंड करते हैं इसको, एक बार सेंड किया तो अभी एक बार डाटा मिला, सेकंड टाइम सेंड किया ख़त्म हो गया, क्योंकि यहाँ पर रिव्यू लिस्ट थी उसमें सिर्फ एक ही बार दे रखा है, रिव्यू लिस्ट में एक बार, ठीक है, और उसमें कितना दे रखा है, पाँच बार दे रखा है। तो यहाँ पर इसको मैं पाँच बार इसमें इंफॉर्मेशन भेज सकता, यहाँ पर रिक्वेस्ट कर सकता हूँ, पाँच बार रिक्वेस्ट कर सकता हूँ, ठीक है, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार और पाँच बार, पाँच बार भेज दी, उसके बाद नहीं भेज पाऊंगा। Request of throttle expected in forty eight second, यहाँ फोर्टी एट सेकंड दिखा रहा है और यहाँ पर इतने कुछ सेकंड दिखा रहा है, मतलब एक दिन का दिखा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने कस्टमाइज़ कर दिया, ठीक हो गया। तो यहाँ पर देखिए मैंने क्या करा, अलग अलग अपने यू आर एल्स में अलग अलग लिमिट्स को लगाया हुआ है। अब आपका आता है Scope Throttling आता है, ठीक है। Scope Throttling को इंप्लीमेंट कैसे करते हैं वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए, अगर आप यहाँ पर जाएंगे Scope Throttling में, रेट थ्रॉटलिंग में, तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए आपको Scope Throttling के बारे में लिखा हुआ मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ नेम बताना है, थ्रॉटलिंग का स्कोप का नेम क्या है, ठीक है। जैसे यहाँ कॉन्टैक्ट्स लिखा हुआ है, यहाँ पर अपलोड लिखा हुआ है, वहाँ पर आप कहेंगे नेम दिखेंगे और सिंपल उस नेम पे लिमिट लगा देंगे, कुछ नहीं। और इसको हमें इंपोर्ट करना पड़ेगा Scope Throttling को। जैसे यहाँ पर करें रेस्ट फ्रॉम थ्रॉटलिंग, तो यहाँ से इसको कॉपी कर लूँगा मैं, ठीक है। यहाँ पर आ जाऊँगा अपने विजुअल स्टूडियो कोड में, यहाँ पर आ जाएंगे सेटिंग डॉट पी वाई में, और यहाँ पर हमने जिसको लिमिट इसको कमेंट किया था इसको हम अनकमेंट कर देंगे। सबसे पहले ये कर दिया अनकमेंट, इन दोनों को कर दूंगा कमेंट, और इसके बाद लगा लूँगा, पेस्ट कर लूँगा अपनी स्कोप रेट थ्रॉटलिंग को। तो यहाँ पर से आप क्या कर सकते हैं, ये ग्लोबली भी स्कोप रेट थ्रॉटलिंग लगा सकते हैं, और अगर आप पर्टिकुलर लिंक में स्कोप रेट थ्रॉटलिंग लगाना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। तो यहाँ से इसको भी मैं कमेंट कर देता हूँ, ठीक है, इस पूरे को ही कमेंट कर लेते हैं, ऐसा करते हैं। और मैं यहाँ पर क्या करके दिखाऊंगा आपको कि मैं ये दिखाऊंगा आपको कि कैसे आप पर्टिकुलर क्लास में लगा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर से मैंने तीनों कमेंट कर लिया। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, अपने व्यूज़ में आ जाऊँगा, ठीक है। और यहाँ पर जहाँ पर हमने अपने नॉमियस यूज़र और यूज़र रेट थ्रॉटलिंग को इंपोर्ट किया था, वहाँ पर मैं क्या करूँगा, स्कोप रेट थ्रॉटलिंग को भी इंपोर्ट कर लूँगा। यहाँ लिखेंगे स्कोप रेट थ्रॉटलिंग, ठीक है। और यहाँ पर मुझे क्या करना पड़ता है, थ्रॉटलिंग की क्लास बतानी पड़ती है किस किस में अप्लाई करना है। जैसे रिव्यू लिस्ट में मुझे थ्रॉटलिंग की क्लास बतानी पड़ेगी, जैसे यहाँ पर ये बता रहा था मैं थ्रॉटलिंग क्लास, यहाँ पर मैं क्या करूँगा, स्कोप रेट थ्रॉटलिंग का यूज़ कर लूँगा, स्कोप रेट थ्रॉटलिंग, ठीक है। और यहाँ पर स्कोप का नेम बताना पड़ेगा, ठीक है, क्या स्कोप का नेम है, क्योंकि हम लोग इसे क्या करते हैं कस्टम में तो स्कोप का नेम बता रहे थे, यहाँ नहीं बता रहे हैं तो यहाँ भी बताना पड़ेगा। तो यहाँ लिखेंगे थ्रॉटल और अंडर स्कोर, यहाँ लिखेंगे स्कोप, सिंगल कोटेशन, यहाँ पर स्कोप की स्पेलिंग गलत हो गई, ठीक है, चेक कर लीजिएगा डॉक्यूमेंटेशन से। देखिए थ्रॉटल अंडर स्कोर स्कोप, और यहाँ पर हम लोग नेम दे देंगे इसको, जैसे रिव्यू और अंडर स्कोर लिस्ट ही देता हूँ मैं इसको नेम, ठीक है, और अंडर स्कोर स्कोप, ताकि पता चले ये स्कोप वाला है, ठीक है। इसी तरह से क्या करूँगा, इसका नेम कर लेता हूँ कॉपी, यहाँ पर जाऊँगा सेटिंग डॉट पी वाई में, यहाँ करता हूँ इसको पेस्ट, और यहाँ पर इसको मैं वैल्यू दे रहा हूँ सिर्फ तीन, तीन पर डे, ठीक है। तो अब देखिए जो लिस्ट थी रिव्यू लिस्ट, उसमें तीन पर डे वाली स्कोप आ गया, ठीक है, कॉमा लगा लीजिएगा। अब मैं आ जाता हूँ यहाँ पर अपने पोस्टमैन में, और यहाँ पर हमने किस में लगाया, रिव्यू लिस्ट में लगाया है, तो रिव्यू लिस्ट आपकी ये रही, ठीक है। और इसमें सेंड करता हूँ मैं एक बार, दो बार और तीन बार, तीन बार भेज पा रहा हूँ। उसके बाद क्या हो जाएगा, आपकी लिमिट लग जाएगी, ठीक है। तो ये पर्टिकुलर स्कोप के लिए मैंने यहाँ पर भी कर दिया, Scope Throttling की मदद से। व्यूज़ डॉट पी वाई में आ गया। आप देखिए यही चीज़ आप और जगह भी ला सकते हैं, जैसे थ्रॉटलिंग क्लास कहाँ लगा सकते हैं आप, इसी चीज़ को अगर मैं कॉपी करके यहाँ डाल दूँ तो यहाँ पर भी एक लग जाएगी, ठीक है, थ्रॉटलिंग क्लास में, इधर हमारी डिटेल व्यू में, ठीक है। और इसका नाम क्या है, रिव्यू लिस्ट स्कोप, ठीक हो गया। सेव करता हूँ इसको मैं, जाएंगे पोस्टमैन में सबसे पहले, और यहाँ पर डिटेल रिव्यू में जा रहा हूँ मैं। यहाँ पर मैंने सेंड किया, कुड नॉट सेंड रिक्वेस्ट कह रहा है हमसे ये, और यहाँ पर थोड़ा इंडेंटेशन में प्रॉब्लम आ गई इस वजह से। सेव करता हूँ इसको, और यहाँ पर अब जाके इसको रिफ्रेश करते हैं, और अब इसको रिफ्रेश करते हैं, दोबारा सेंड करूँगा, अभी भी ये हमें प्रॉब्लम दिखा रहा है, देखते हैं क्या प्रॉब्लम आई। अब तो ठीक हो जाना चाहिए। सेंड करते हैं एक और बार, तो एक बार हो गई इन्फॉर्मेशन, दो बार यहाँ पर हुई, और यहाँ तो हम भेज ही नहीं पा रहे हैं, ठीक है। तीसरी बार यहाँ पर हुई, ठीक है, और तीसरी बार के बाद यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, यहाँ पर भी आपका स्टॉप कर दिया जाएगा आपको एक्सेस करने से इन्फॉर्मेशन। इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, Scope Throttling और Custom Throttling का यूज़ कर सकते हैं साथ में, ठीक है। यहाँ पर मैं छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगा, हमारा एक दूसरा चैनल भी है CS Geeks 2.0, जहाँ पर हम आपके गेट के रिलेटेड सब्जेक्ट जो सी एस सी में पूछे जाते हैं वो वहाँ पर कवर करते हैं। तो अगर आपको सी एस सी के सब्जेक्ट्स पढ़ने में इंटरेस्ट है, जैसे डाटा स्ट्रक्चर हो गया, एल्गोरिथम हो गया, ठीक है, सी हो गया, डाटाबेस हो गया, ठीक है, कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन हो गया, ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया। तो इस तरह के सब्जेक्ट को आप वहाँ वहाँ पर डिटेल में हम लोग वहाँ पर पढ़ा रहे हैं और साथ ही साथ हम लोग आपके वहाँ पर गेट के क्वेश्चन भी सॉल्व करवा रहे हैं आपको, ताकि आपको और डिटेल में अच्छे से आपकी तैयारी हो सके और इंटरव्यू के लिए आप अच्छे से प्रिपेयर हो सकें। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और यहाँ पर आपको आई बटन पर भी फ्लैश हो रहा होगा, उस पर जाके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतने ही रखेंगे। Thank you watching, good bye, take care.